Hello friends, how are you? I hope you are all well. मैं राम कुमार भारती, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक है हमारा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Ophthalmologist के लिए एंड ऑप्टोम के लिए। तो आज की इस वीडियो में जो इस चीज़ के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ वो है lens के बारे में। आँख में जो lens होता है उसके anatomy को मैं आज इस वीडियो में कवर करूंगा। तो सबसे पहले कि डिफिनेशंस ऑफ lens, lens किसे कहते हैं उसका एक प्रॉपर डिफिनेशंस मिलेगा इस वीडियो में। फिर anatomy of lens, lens का anatomy मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। And structures of lens, ciliary zonules के बारे में बताऊंगा। And physiology and functions of lens, आखिर lens का काम क्या है एंड उसका physiology क्या है। तो बिना किसी देर के अपना टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो let's start our topic now, lens. तो इस anatomy of crystalline lens के फर्स्ट स्लाइड्स में हम देखेंगे कि lens क्या होता है। तो the lens is a transparent biconvex crystalline structure place between iris and the vitreous in a saucer shape depressions, the patellar fossa. मतलब lens जो है वो पारदर्शी बाइकॉन्वेक्स crystalline structure है जो आयरिस और विट्रस के बीच में तस्तरी के आकार के डिप्रेशंस के रूप में प्रेजेंट होता है, जो पैटलर फोसा में स्थित होता है, सिचुएटेड होता है, जिसे हम lens कहते हैं। देन इस स्लाइड्स में देखिए कि डायमीटर 9 टू 10 mm in adults and 6.5 mm at birth. मतलब जो एडल्ट होता है, जो युवाओं में होता है, जो डायमीटर lens का वो 9 से 10 मिलीमीटर होता है, और जो बच्चा जन्म लेता है उस समय उसका आंख में जो lens का डायमीटर रहता है वो 6.5 मिलीमीटर का होता है। And then thickness 3.5 mm at birth and 5 mm at extreme age adult. मतलब जन्म के समय जो इसका थिकनेस रहता है वो 3.5 mm का होता है, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, मतलब एडल्ट में जो lens की थिकनेस होती है वो कितना हो जाती है, 5 mm की हो जाती है। And weight 135 mg 0 to 9 year and 255 mg weight 40 to 80 years. मतलब lens का जो वजन होता है वो बच्चा जब जन्म लेता है तब से 9 साल की उम्र तक जो उसका lens का वेट रहता है वो 135 मिलीग्राम का होता है। उसके बाद जो एडल्ट होते हैं वो धीरे धीरे बढ़ करके lens का वेट कितना हो जाता है, 255 मिलीग्राम का। Then anterior surface of lens is less convex, less power 10 mm and the posterior surface is 6 mm. मतलब जो lens का एंटीरियर सरफेस होता है, आगे वाला जो भाग होता है, वो लेस कॉन्वेक्स के कारण क्या हो जाता है, लेस पावर का होता है, जिसकी लेंथ होती है 10 mm का, और lens का पोस्टीरियर सरफेस का जो लेंथ होता है वो होता है 6 mm का। Then the two surface of the lens meet at the equator. मतलब lens का जो दोनों सरफेस है, anterior surface and posterior surface, दोनों एक जगह आके मिलता है जिसे हम इक्वेटर कहते हैं, जैसा इमेज में आपको दिख रहा होगा। Then the center of the anterior and posterior surface called as the anterior pole and posterior pole respectively. मतलब जो anterior surface और posterior surface के सेंटर को हम लोग क्या बोलते हैं, एंटीरियर पोल कहते हैं और पोस्टीरियर पोल कहते हैं पोस्टीरियर वाले सरफेस को। देन इस स्लाइड्स में देखिए कि the anterior pole is about three M M from the back of the cornea. Anterior pole cornea के पीछे से लगभग थ्री एम एम की दूरी पर होती है। And refractive index of the crystalline lens is 1.39। मतलब crystalline lens का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहता है वो होता है 1.39 का। And nucleus and cortex refractive index is 1.41 and 1.38। जो न्यूक्लियस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो 1.41 होता है और कॉर्टेक्स का जो होता है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वो 1.38 होता है। देन लास्ट पॉइंट देखिए कि refractive power of the crystalline lens is 16 to 17 dioptre. मतलब जो नेचुरल lens होता है आंख में उसका रिफ्रैक्टिव पावर कितना होता है, 16 से 17 डायोप्टर का होता है। देन इसमें एक पॉइंट है कि accommodation power of the lens, lens का एकोमोडेशन पावर कितना होता है, ठीक। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि 14 टू 16 डायोप्टर एट बर्थ, जो छोटा बच्चा होता है उसका एकोमोडेशन पावर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक। छोटे बच्चे में एकोमोडेशन की क्षमता बहुत ज़्यादा होता है। छोटा बच्चा में एकोमोडेशन कितना होता है, 14 से 16 डायोप्टर तक क्या कर सकता है अपने lens के थ्रू एकोमोडेट कर सकता है आई को। And 7 to 8 dioptre at 25 year of age, जब कोई व्यक्ति 25 साल का होता है तो उसका उस समय जो lens का एकोमोडेशन पावर रह जाता है वो 7 से 8 डायोप्टर तक ही एकोमोडेट कर पाता है। And lastly 1 to 2 dioptre at old age after 60 year. अगर कोई व्यक्ति जो बहुत बूढ़ा हो चुका है जैसे 60 साल का, उसमें उसके lens में एकोमोडेशन का क्षमता ना मात्रा के बराबर रह जाता है, बहुत कम, जैसे 1 से 2 डायोप्टर तक ही एकोमोडेट कर पाता है, बहुत मुश्किल से। यहाँ पर समझाने का मतलब यह है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हमारा एकोमोडेशन क्षमता क्या होते जाता है, कम होते जाता है। देन इस स्लाइड्स में देखिए यह एक crystalline lens, नेचुरल lens का स्ट्रक्चर है जो हमारी आंखों में बाय बर्थ होता है, जन्म से होता है। उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो ऐसे होता है। अभी हम जो भी कुछ आपको बताएं इस इमेज में आपको दिखेगा। हमने एंटीरियर सरफेस की बात की, पोस्टीरियर सरफेस की बात की, तो जो देखिए आगे वाला जो हिस्सा दिखाई दे रहा है वो आपको एंटीरियर सरफेस है और ये पोस्टीरियर वाला जो हिस्सा है आपका पोस्टीरियर सरफेस, और दोनों सरफेस एक, एक पॉइंट पे आकर मिलते हैं, उसे हम इक्वेटर बोलते हैं। जैसे एक ऊपर का इक्वेटर हो गया सुपेरियर, एक होता है नीचे इंफेरियर इक्वेटर। उसके बाद जो इमेज में आपको दिखाई दे रहा है वो lens के पार्ट्स दिखाई देते हैं। lens में तीन पार्ट्स यूजुअली होते हैं। जैसे सबसे बाहर में जो दिखाई दे रहा है वो आपका lens कैप्सूल्स होता है, उसके बाद जो प्रेजेंट होता है आपका कॉर्टेक्स प्रेजेंट होता है, और उसके बाद न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। और इसमें न्यूक्लियस का कुछ स्टेज बताया गया है, जैसे infantile nucleus, adult nucleus, fetal nucleus and embryonic nucleus. ये न्यूक्लियस का टाइप है, इसको मैं बाद में डिस्कस करता हूँ आगे के वीडियो में। और इसमें एक दिख रहा होगा आपको lens एपिथेलियम, जैसा कि इमेज में आपको दिखाई दे रहा है। ये कुछ पार्ट्स हुए, लेकिन इसमें एक पॉइंट देखिए कि posterior surface of the lens is in contact with vitreous and attach to it in a circular area with Weigert's ligament. कहने का मतलब lens का जो पोस्टेरियर सरफेस होता है वो विट्रस के कांटेक्ट में होता है, विट्रस के संपर्क में होता है और वेगर्ट्स के लिगामेंट्स के साथ एक सर्कुलर एरिया बनाता है और एरिया से जुड़ा होता है। Then इसी में एक पॉइंट और देखिए कि there is a potential space between posterior lens capsule and Weigert's ligament is known as Berger space. मतलब कहने का मतलब कि पोस्टेरियर lens कैप्सूल और वेगर्ट्स लिगामेंट्स के बीच में एक पोटेंशियल स्पेस बनता है, एक संभावित जगह बनता है। उस जगह को हम क्या करते हैं, बर्जर स्पेस के रूप से या नाम से जाना जाता है। Then अब हम बात करेंगे structures of the lens. Lens में कितने लेयर होते हैं या कितने स्ट्रक्चर से मिलकर बना होता है। Lens जनरली तीन स्ट्रक्चर से मिलकर के बना होता है। पहला lens कैप्सूल, दूसरा lens एपिथेलियम एंड तीसरा lens फाइबर। ये lens में तीन लेयर प्रेजेंट होते हैं। अब एक एक करके तीनों के बारे में हम डिटेल में पढ़ते हैं। Then अब हम देखते हैं lens कैप्सूल्स के बारे में। तो यह lens कैप्सूल जो है वो lens का सबसे बाहरी वाला लेयर है, सबसे बाहरी वाला पार्ट है। तो इसमें देखिए कि it is thin transparent hyaline membrane surrounding the lens which is thicker at the anterior portion. मतलब यह lens के चारों ओर एक पतली ट्रांसपेरेंट पारदर्शी एंड हाइलिन मेम्ब्रेन झिल्ली होती है जो आगे के भाग पर अधिक मोटी होती है। एंटीरियर पोर्शन पे सबसे ज़्यादा इसकी मोटाई होती है। Then it is thickest seven to seventeen M M and fourteen micron at pre equator regions and thinness is two to four M M three micron at the posterior pole और eight to fourteen M M thin at the anterior pole. मतलब यह प्री इक्वेटर रीजन में सात से सत्रह एम एम की थिकनेस होती है। अगर इसे हम माइक्रोन में बात करें तो 14 माइक्रोन की थिकनेस होती है आपका प्री इक्वेटर रीजन पे। पोस्टेरियर पोल पर इसकी जो थिनेस्ट होती है मतलब सबसे पतली होती है, जिसकी लेंथ टू से चार एम एम, दो से चार एम एम होती है। और इसे माइक्रोन में बात करें तो तीन माइक्रोन की थिकनेस होती है आपका पोस्टेरियर पोल पर। और एंटीरियर पोल पर इसकी थिनेस्ट जो होती है, जो सबसे पतला होता है, वो कितना होता है, आठ से चौदह एम एम पतला होता है। Then इस स्लाइड्स में देखिए कि the lens capsule is highly elastic but not contain any elastic tissue. मतलब lens कैप्सूल जो होता है वो हाईली इलास्टिक होता है, लचीदार होता है, लेकिन इसमें कोई इलास्टिक टिश्यू प्रेजेंट नहीं होता है। एंड then last point देखिए lens कैप्सूल में कि it is composed with collagens and ten percent glycosaminoglycans. मतलब यह जो बना होता है वो आपका वो कोलेजन्स फाइबर से बना होता है और टेन परसेंट ग्लाइको अमीनो से मिलकर के बना होता है। Then इस स्लाइड्स में हम बात करेंगे lens एपिथेलियम के बारे में, जो दूसरा लेयर है, single layer of cuboidal cell which lies deep to the anterior capsule. मतलब यह क्यूबाइडल सेल्स की एक परत है जो एंटीरियर कैप्सूल्स के डेप्थ में प्रेजेंट होता है, गहराई में प्रेजेंट होती है। Then all metabolic, synthetic and transport process of lens occurs in this layer. मतलब lens के सभी मेटाबॉलिक, सिंथेटिक और ट्रांसपोर्ट प्रोसेस मतलब परिवहन प्रक्रिया इसी परत में होती है। मेटाबॉलिक का भी फंक्शन यही रिस्पॉन्सिबल होता है कराने का, सिंथेटिक एंड मिनरल्स का ट्रांसपोर्ट कराने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल आपका lens का एपिथेलियम ही होता है। At equatorial regions this cells become columnar. मतलब यह इक्वेटोरियल रीजन्स में यह सेल्स एक क्यूबॉइडल सेल्स हो जाती है। Lastly there is no posterior epithelium present. मतलब इसमें कोई भी पोस्टेरियर एपिथेलियम lens में प्रेजेंट नहीं होता है। यह lens एपिथेलियम सिर्फ एंटीरियर कैप्सूल में ही प्रेजेंट होता है। Then अब हम lens के तीसरे स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करेंगे जिसे हम lens फाइबर कहते हैं। The epithelium cells elongate to form the lens fibre. जो एपिथेलियम सेल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, इलोंग होकर के lens फाइबर का निर्माण करती हैं। Then mature lens fibre are cells which have lost their nuclei. मतलब जो मेच्योर lens फाइबर वैसा सेल्स है जो न्यूक्लियस के अंतिम हिस्से में प्रेजेंट होता है। Then lens fibre make up the most of the lens volume are laid down horizontally. मतलब lens फाइबर lens का क्या होता है, अधिकांश वॉल्यूम होता है, ठीक, और ये हॉरिजॉन्टली रूप में दिखाई देता है। मतलब lens में जो भी वजन आता है वो lens फाइबर्स के कारण ही आता है। And concentrically like layer of an onion, और यह एक कंसंट्रेट रूप से प्याज की परत की तरह होती है। जैसे प्याज में लेयर बाय लेयर होता है ना, वैसे ही lens फाइबर में क्या होता है, एक कंसंट्रेशन के तौर पर अनियन के जैसा स्ट्रक्चर होता है जो लेयर बाय लेयर प्रेजेंट होता है। इस lens फाइबर में दो पार्ट प्रेजेंट होते हैं, जैसे न्यूक्लियस और कॉर्टेक्स। पहला जो न्यूक्लियस है उसमें देखिए कि ये central part contain old lens fibre. यह सेंटर भाग होता है जो पुराने lens फाइबर को क्या करता है, कंटेन करता है, मिलकर के बना होता है। And cortex peripheral part and contain youngest lens fibre. मतलब lens के जो कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है उसमें यंगेस्ट lens फाइबर होते हैं, जो न्यू न्यू lens फाइबर बने होते हैं वो प्रेजेंट्स होते हैं। और न्यूक्लियस में जो lens फाइबर ओल्ड हो जाते हैं वो वहाँ पर कंटेन करते हैं, वहाँ पर रहते हैं।
देन अब हम न्यूक्लियस को थोड़ा डिटेल में जानेंगे, जैसा कि इमेज में आपको दिखाई दे रहा है। अनियन में जैसे लेयर बाय लेयर पार्ट होते हैं, वैसे ही न्यूक्लियस में भी क्या होते हैं, लेयर बाय लेयर पार्ट होते हैं। जैसे सबसे बाहर वाला जो पार्ट होता है आपका न्यूक्लियस का, वो जिसे हम एडल्ट न्यूक्लियस कहते हैं। उसके बाद जो होता होता है इन्फेंटाइल न्यूक्लियस, फिर फीटल न्यूक्लियस, और सबसे लास्टली जो बिल्कुल बीच में दिखाई दे रहा है आपको lens का पार्ट न्यूक्लियस में, उसे हम एम्ब्रियोनिक न्यूक्लियस बोलते हैं। सभी स्ट्रक्चर्स के बारे में हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। अभी फ़िलहाल जाते जाते ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दें। Thank you very much. अभी के लिए इतना ही। Thank you very much. Video बहुत बड़ी हो जाने के कारण मैं इसको यहीं पर समाप्त करता हूँ।